तो अब हम चल रहे हैं अपनी बुलैरो नियों के तरफ आपको उसका भी दिखाएंगे तो गराज के अंदर है अब यह एक्सपोज वगेरा मत करने लगना कि मैं फेक डिलेवरी लेता हूं और मेरी गाड़ी नहीं है नंबर शायद आपको मैं ना दिखा पाहूं विकॉस कुछ रीजन है ओके यह देखिया बुलैरो नियों मेरी वाली अच्छा एक अपडेट देना चाहूंगा मेरे को अभी तक इन्फोटेन्मेंट सिस्टम नहीं मिला था तो मैंने अभी केंवुड वाला ही लगवालिया लेधरेट या प्यू लेधर वाला कवर नहीं पसंद है किंग जो आता है नॉर्मल कवर ठीक कप्ड़े वाला है तो चलो इसको लगाते हैं पंचाबी इसके वह चीज है माइक्रो हाइब्रेड वाली कि फस्ट गेर पर या सेकंड ग्यार या गेर पर जब गाड़ी लगी रहती तो इस्टार्ट नहीं होती जैसे न्यूट्रल करोगे वैसे गाड़ी स्टार्ट होगी यह देखो अब वी स्टार्ट है एक एसी अभी बन दे इसको निकालते हैं अपन पहले यह जची जकाब पहले है और यए वी। यह लाग और आप पूछ रहा थे ना, मैं नंबर नहीं दिखा सकता, because of some security reason 4858 इसका नंबर है, बढ़ है मेरी अब देखो आप साइट से इसको इसको साइट से कुछ इस तरीगे की लगती है N10 Optional है मैं आपको अपडेट देना चाहरा था इस वज़े से ये वीडियो बना रहा हूं छोटा सा वाकराउंड ले ले लेते हैं आपको आपको ये देखिए ओके ये बुले रूनियो, N10 Optional है लिखा N10 है यह N10 लिखा है, पर है N10 Optional साइट से देखी जाए आपको बाकी अराउंड मेरे गाड़ी कुछ 35-36 चल चुकी है तो चलाने में अच्छी है गाड़ी रिलाइबिल्टी वाइस और सर्विस वाइस अच्छी है अच्छी गाड़ी बुले रूनियो स्टेशियस है AC अच्छा खासा पावरफुल है जलाने में परफॉर्मेंस अच्छी है 1.5 लेटर का 3-cylinder M-Hawk diesel engine है जो की अराउंड 260 नेटर मेटर का अच्छी है और 100 भी अच्छी पावर प्रोडियोस करता है तो काफी अच्छा है भाकी यह देखिया यहाँ पे पूरा DRL दिया गया और यह देखिए इसकी रेडियेटर को आपको विल्कुल फील आने वाला है कि मैंने अभी फिलाल केंवुड का जो कंपनी से आता है वह वाला सिस्टम लगवा लिया है पर रेगूलर जो साथ इंच का था वो जल्द मुझे वह देखने के लिए मिलने वाला है अब मैं आपको यह दिखाना चाहता हूँ कि जब भी हम अशी चलाते हैं क्या इसके आर्पीम पे कोई अफेक्ट पड़ता है इंजन के स्पीड कम यह ज्यादा होती है कि नहीं होती तो लेट सी ओके बुलेरो नी हम इसको स्टार्ट करते हैं हो गई आर्पीम देखी अभी वन थाउजन पे थोड़ा सा नीच है जरासा और एसी जो है फिलाल बंद है हम इसको चाहलो करते है कुछ भी इंजन की स्पीड पे अंतर नहीं पड़ा जब हम अपना AC चलाते हैं तो यह चीज में आपको दिखाना चाह रहा था कि बुलेरो नीओ में जो आर्पीम होता है तो इसमें कोई भी अफेक्ट नहीं पड़ता इंजन के स्पीड कोई चेंज नहीं होती अगर आप AC चलाते हो तो यह ता वीडियो जहां पर मैं आपको अपडेट दिया कि मैंने अपने बुलेरो नीओ में यह वाला जो इन्फोटेन्मेंट सिस्टम में वो लगवा लिया बाकि आपको अंटन उप्शनले इसका सबूत दे देता हूं यह दो यह दो बुलेरो नीओ, अंटन उप्शनल तो यह अंटन उप्शनल है मेरी, टॉप अफफ द लाइन अंटन नीओ, अंटन उप्शनल है बाकि आप पूरी एक डेटेल्ड वीडियो लाव जल्द इस वीडियो को तेकने बहुत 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 है अंटन उप्शनल उप्शनल